कर्नाटक में विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद अब कांग्रेस को उम्मीद है कि वो लोकसभा चुनाव में जीत हासिल कर सकती है। कांग्रेस के कई दिग्गज नेताओं को लगने लगा है कि 2024 में मोदी का किला हिल सकता है। कर्नाटक में जीत से गदगद कांग्रेस के नेताओं को लगने लगा है कि राज्यसभा के बाद अब वह लोकसभा में भी फतह हासिल करने में कामयाब होंगी। कर्नाटक में जीत के बाद कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश का एक बयान सामने आया। इस बयान से लगने लगा है कि कांग्रेस अब 2024 के लिए मजबूती से रणनीति तैयार कर रही है। उन्होंने कहा है कि अब ये तय हो गया है कि कांग्रेस जीत गई और पीएम नरेंद्र मोदी हार गए हैं, क्योंकि बीजेपी की तरफ से एक ही व्यक्ति चुनाव प्रचार कर रहा था और एक ही चेहरा था। उनकी इस बयान के बाद अब सवाल उठने लगा है कि क्या कांग्रेस को मोदी मैजिक का तोड़ मिल गया है? हाँ, लेकिन सवाल ये भी है कि क्या राज्यों के चुनावी मुद्दे लोकसभा में भी चलेंगे? क्या विधानसभा चुनाव के तर्ज पर कांग्रेस पार्टी लोकसभा में भी प्रवेश कर पाएगी और अच्छा प्रदर्शन कर पाएगी? जयराम रमेश के बयान से तो यही लगता है कि अब पार्टी 2024 के लिए पूरी तरीके से तैयार है। उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि कर्नाटक में हार के बाद दिल्ली का दरवाजा 2024 के लिए पूरी तरीके से खुल गया है। वह कांग्रेस के जीत को मिशन दिल्ली से जोड़कर देख रही है। कर्नाटक में विधानसभा चुनाव के नतीजे सामने आने के बाद से विपक्षी एकता भी को और एक मजबूत होते जा रहा है और उन्हें देखा जा सकता है कि वो एक तरह से फिर से वो मजबूत स्थिति में आ गए हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव को बिसात बिछनी शुरू हो चुकी है। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन, शिवसेना नेता संजय राउत और एनसीपी चीफ शरद पवार ने कहा है कि 2024 की ये शुरुआत है। वहीं एनसीपी चीफ शरद पवार ने कहा है कि कर्नाटक चुनाव का रिजल्ट का ट्रेंड 2024 तक चलता रहेगा, हमारा टारगेट बीजेपी को हराना है। बॉलीवुड एक्ट्रेस परिणीति चोपड़ा का आप नेता राघव चड्ढा के साथ सगाई हो गई है। सगाई समारोह में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के साथ साथ और भी कई मेहमान शरीक थे। रिंग सेरेमनी की तस्वीर पोस्ट करते हुए केजरीवाल ने कपल को नए सफर की शुरुआत की बधाई दी और केजरीवाल ने ट्वीट किया, ईश्वर की बनाई आपकी ये खूबसूरत जोड़ी हमेशा सलामत रहे। सीएम ने एक तस्वीर पोस्ट की और शेयर की और राघव चड्ढा को गले लगा रहे हैं। एक दूसरे तस्वीर में और फोटो में राघव चड्ढा दोनों के साथ पोज देते दिख रहे हैं। सगाई समारोह सिख रीति रिवाजों के साथ अनुसार किया गया था। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। कांग्रेस की बम्पर जीत के बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने अपनी खुशी जाहिर करते हुए सोशल मीडिया पर कर्नाटक को धन्यवाद दिया है। राहुल गांधी ने सोशल मीडिया पर लिखा है कि थैंक यू कर्नाटक, आपका प्यार और आपके सपोर्ट के लिए हम, हम आपको जनता की और जनता के लिए सरकार देने जा रहे हैं, हमारी ये गारंटी है। इसके साथ ही राहुल गांधी ने कांग्रेस की जीत पर कार्यकर्ताओं को भी बधाई दी। कर्नाटक विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं। कांग्रेस पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है तो कमल मुरझा गया है। कांग्रेस की ऐसी हवा चली कि 224 सदस्यीय विधानसभा में 135 सीट कांग्रेस को मिली, वहीं बीजेपी को महज छियासठ सीटों से संतोष करना पड़ा। कर्नाटक में कांग्रेस के अभियान के कई चेहरे रहे।
इनमें सिद्धारमैया, डी के शिवकुमार, मल्लिकार्जुन खड़गे और राहुल गांधी रहे तो बीजेपी की तरफ से सिर्फ एक चेहरा नरेंद्र मोदी का रहा। एनसीबी के पूर्व जोनल डायरेक्टर समीर वानखड़े ने कहा है कि उन्हें देशभक्त होने के चलते निशाना बनाया जा रहा है। वानखड़े का बयान सीबीआई के रेड के एक दिन बाद सामने आया, जिसमें केंद्रीय जांच एजेंसी ने तेरह घंटों तक उनके मुंबई स्थित घर में तलाशी अभियान चलाया। वानखड़े पहली बार 2021 में सुर्खियों में आए थे, जब उन्होंने फिल्म अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान समेत कई लोगों को एक क्रूज शिप से गिरफ्तार किया था। सीबीआई ने समीर वानखेड़े के खिलाफ क्रूज पर ड्रग्स मामले में आर्यन खान से कथित 25 करोड़ रुपए की रिश्वत मांगने का मामला दर्ज किया था। शिकायत में कहा गया है कि वानखड़े ने यह रकम आर्यन खान को नहीं फंसाने के लिए मांगी थी। उनके खिलाफ भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के धारा सात, सात ए और बारह के साथ ही भारतीय दंड संहिता आईपीसी की धारा 120 बी, आपराधिक साजिश और 388 धमकी से जबरन वसूली के तहत केस दर्ज किया गया है। मई के महीने की शुरुआत में ही बारिश के चलते गर्मी से राहत का एहसास हुआ था, लेकिन पिछले हफ्ते गर्मी जमकर अपना कहर बरपा रही है। मौसम विभाग से मिली जानकारी के मुताबिक बीते कुछ दिनों में रिकॉर्ड तोड़ गर्मी पड़ रही है। विभाग के अनुसार देश के ज्यादातर इलाकों में तापमान 40 डिग्री से ज्यादा दर्ज किया गया है। मौसम की जारी डेटा के अनुसार राजधानी सहित ज्यादातर राज्यों में रविवार 14 मई को मौसम का मिजाज एक बार फिर बदल सकता है। मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली में रविवार यानी आज अधिकतम तापमान 42 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 23 डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है। वहीं बादल छाए रहने का भी अनुमान है। इसके अलावा तेज आंधी और बूंदाबांदी होने के भी आसार हैं।